नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ovarian cyst के बारे में। ovarian cyst बहुत ही एक आम बीमारी आज के ज़माने में हिंदुस्तान में अगर देख ले तो बहुत सारे महिलाओं में ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। हमें जानना है अब जो पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम होता है, पीसीओएस, पीसीओडी भी रिलेटेड है, मगर यहाँ पे बात करेंगे कि ovarian cyst होता क्या है और ये cyst kyu hota hai, cyst किस चीज़ से बना होता है और बेसिकली इस सिस्ट अगर होता है तो उसको कैसे मैनेज करें, कैसे उसका इलाज करें। सारे के सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो का अंत तक ज़रूर देखना। तो चलिए बात करते हैं पॉलीसिस्टिक ओवरी, मतलब बेसिकली cyst kya hai, ovarian cyst kya hai. सिंपल सी भाषा में कहें तो सिस्ट मतलब एक आ, फूला हुआ गुब्बारा। आप, आप एक बात कर लो कि नॉर्मली बलून, बलून के अंदर अगर पानी भरोगे, आप गुब्बारे के अंदर पानी भरोगे तो वो जैसा दिखेगा वो स्वेल हो जाएगा, स्ट्रक्चर उसकी फूल जाएगी, बढ़ जाएगी। तो वैसे ही हमारी जो नॉर्मली महिलाओं में जो शरीर का जो ये, ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम है आप देख पा रहे हो, यहाँ पर नॉर्मल सा जो ये स्ट्रक्चर है मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ कुछ स्ट्रक्चर, उसके बाद बताता हूँ। ये होता है यूटेरस है ये, और ये फैलोपियन ट्यूब्स है, दो अलग अलग फैलोपियन ट्यूब्स, और ये फैलोपियन ट्यूब्स के साथ यहाँ पे ये जो पोजीशनिंग है ये है ओवरी, आप देख सकते हो ये है ओवरी। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ओवरी में तीन ऐसे स्ट्रक्चर दिखा जा रहा है जो ऐसे बल्ज आउट हो रहा है। इसका मतलब ये अलग अलग सिस्ट है। नॉर्मल ओवरी में प्लेन, बिल्कुल ओवरी प्लेन रहेगा, एक ही स्ट्रक्चर रहेगा, और सिस्ट जब होता है तब उसके अंदर फ्लूइड भर जाता है। फ्लूइड मतलब ज़्यादातर पानी रिलेटेड कंपोनेंट उसमें भर जाता है, सेमी सॉलिड कंपोनेंट भरता है, उसके कारण वो फूल जाता है ऐसे। तो बलून के तरह हो जाएगा, जैसे कि पानी अगर बलून में भर दोगे तो जैसा लगता है वैसा हो जाएगा। तो यहाँ पर मल्टीपल देख सकते हो, तीन अलग अलग जगह ऐसे हैं, तो यहाँ पर मल्टीपल सिस्ट है, तो ये पॉलीसिस्टिक ओवरी हो गया। तो ये सिस्ट मैं आपको इमेज भी यहाँ पे दिखाता हूँ, आप इमेज भी देख सकते हो कि नॉर्मल ओवरी कैसा दिखता है और जब सिस्ट होता है तो कैसा दिखता है। सिस्ट में जो ओवरी है वो बल्ज आउट होता है, एक बड़ा बल्ज आउट दिखा जा सकता है तो वो भी सिस्ट, या फिर एक से ज़्यादा भी हो सकता है।
तो एक तो हो तब हम उसको पॉली।
सकता है कि एक ही बड़ा वाला सिस्ट नजर आए, या फिर हो सकता है कि मल्टीपल सिस्ट, एक से ज़्यादा छोटे छोटे ऐसे सिस्ट दिखाई दे। और यहाँ पे ये एबनॉर्मल सिस्ट की इमेज आप देख सकते हो, क्लियरली मेंशन है। अब ये सिस्ट होता कैसे है इसके बारे में बात कर रहे थे। देखो ये जो सिस्ट होता है ये बेसिकली सेमी सॉलिड पानी जैसा चीज़ से भर जाना, सैक बन जाना, इसी को सिस्ट बोलते हैं ना। और ओवरी में ये होता है तो इसको ovarian cyst बोलते हैं। ये सिस्ट जनरली दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है फंक्शनल सिस्ट और एक होता है पैथोलॉजिकल सिस्ट। अब फंक्शनल सिस्ट क्या होता है, बेसिकली ये जो सिस्ट है ये नॉर्मली एक आ, औरत की शरीर का जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उससे चलते, उसके चलते ये होता है। नॉर्मल रेगुलर पीरियड साइकिल में ये फॉर्म होता है, फिर से ठीक भी हो जाता है। तो ये फंक्शनल सिस्ट ही सबसे कॉमन है, सबसे आम प्रकार के सिस्ट है जो ज़्यादातर महिलाओं में देखा जाता है। और इसमें क्या होता है, रेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड के टाइम पे ये सिस्ट डेवलप होता है, फिर खुद ब खुद सैक जो है नॉर्मल हो जाता है। और दूसरे प्रकार के सिस्ट होता है पैथोलॉजिकल सिस्ट, जो सिस्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल के साथ रिलेटेड नहीं होता हो सकता है कि ये जो पैथोलॉजिकल सिस्ट हो वो प्यूबर्टी के बाद भी आपको दिखाई दे या फिर प्यूबर्टी के पहले भी आपको दिखाई दे। हो सकता है ये मेनोपॉज के बाद भी दिखाई दे, मेनोपॉज से पहले भी दिखाई दे। तो ये अलग अलग प्रकार की ये सिस्ट आपको पाया जाता है। तो सिस्ट जो पैथोलॉजिकल सिस्ट होता है वो तैयार होता है जो कोशिका रहता है यहाँ पे पर्टिकुलरली जो जिस तरीके का कोशिका से अंडा, मतलब हम भी रिप्रोड्यूस करने के लिए एग और स्पर्म चाहिए, स्पर्म पुरुषों से एक महिला द्वारा प्रोड्यूस किया होता है, तो जो एक तैयार हो, होने वाला जो कोशिका है, सेल है, उस सेल से मॉडिफिकेशन होके ये सिस्ट बनता है। पैथोलॉजिकल सिस्ट पर्टिकुलरली इसी कारण बनता है। अब बात करते हैं अगर आपको सिस्ट है, ovarian cyst के सिम्टम्स क्या क्या आपको मिलेंगे। देखो नॉर्मली जो सिस्ट है आमतौर पे वो फंक्शनल सिस्ट होता है, मतलब रेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड के साथ साथ वो आता है। तो अगर मेंस्ट्रुअल पीरियड के साथ सिस्ट होता है तो वहाँ पे सिस्ट के चलते आपको कुछ कुछ प्रॉब्लम जैसे कि एब्डोमिनल पेन, लोअर जो एब्डोमेन है वहाँ पे पेट के निचले हिस्से के चारों तरफ दर्द होना, ये बहुत ही आम एक सिम्टम है। उसके साथ साथ इरेगुलर पीरियड, आपका जो पीरियड है पैटर्न है वो इरेगुलर होगा। In fact in that case discharge भी अलग अलग प्रकार का होता है, इरेगुलर टाइप का होता है, और जो ब्लड खून निकलता है वहाँ पे भी खून की जो फ्लो है वो ठीक ठाक नहीं निकलता है, कभी ज़्यादा फ्लो कभी कम फ्लो, ये सारे चीज़ें मॉडिफिकेशंस आपको नज़र आएंगे। जो भी टोटल पेल्विक फ्लोर का आपके एरिया है वहाँ पे दर्द रहना एक आम सिम्टम है। ये सारे के सारे सिम्टम आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के साथ रिलेटेड है। कुछ और सिम्टम्स है जो कि आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ रिलेटेड होंगे, जैसे कि ब्लोटिंग। ब्लोटिंग हो सकता है कुछ कुछ केसेस में, और कुछ केसेस में बावेल मूवमेंट में भी चेंज, मतलब आपको जनरली सिस्ट्स के चलते ज़्यादातर केसेस में देखा जाता है कॉन्स्टिपेशन बढ़ जाता है, ठीक है। तो कॉन्स्टिपेशन का भी यहाँ पे एक इम्पैक्ट हो सकता है ड्यू टू ovarian cyst. अब बात करते हैं ovarian cyst की इलाज। अगर आपको ovarian cyst है, एक सिस्ट है, एक से ज़्यादा सिस्ट है, तो कौन कौन सी treatment है। देखो आम केसेस में जब सिस्ट होता है तो वहाँ पे सिम्टम्स कुछ आता नहीं है, बहुत जल्दी जल्दी जब प्यूबर्टी के टाइम से पहले वह उस टाइम पे जब डेवलपमेंट स्टार्ट होता है रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, तब भी बहुत दफ़ा सिस्ट हो सकता है फॉर्म, फिर वो निकल सकता है, ऐसा चल सकता है, राइट, ऐसा चलता है, नॉर्मल है। और बहुत केसेस में सिस्ट लेके आ, सारे ज़िंदगी जो है औरतें गुजारते हैं, कोई प्रॉब्लम, कोई सिम्टम, वाइटल सिम्टम्स आता नहीं है। और फंक्शनल सिस्ट में आपको कुछ ज़्यादा तकलीफ नहीं देता तो कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ता है। मगर अगर पैथोलॉजिकल सिस्ट होता है तो वहाँ पे आपको दोनों प्रकार के treatment है, एक तो मेडिसिनल treatment जो है और एक सर्जिकल treatment है। तो दवा से कैसे सिस्ट को ठीक किया जाता है, नॉर्मली जो दवा यहाँ पे यूज़ किया जाता है, एक तो है जो एब्डोमिनल क्रैम्प होता है, पेट की दर्द, उसके लिए दर्द को कम करने का जो मेडिसिन है, दवा है, वो दिया जाता है, जिसको हम एनाल्जेसिक्स बोलते हैं। तो एनाल्जेसिक्स की व्यवहार होता है, यूज़ होता है, जिससे कि आपका पेट के जो दवा, पेट के जो दर्द की प्रॉब्लम वो ठीक हो पाए। उसके साथ साथ सिस्ट को ठीक करने के लिए ओरल कंट्रासेप्टिव का इस्तेमाल होता है, और ये day, regular day to day oral contraceptive है, इमरजेंसी कंट्रासेप्टिव नहीं है। याद रखना, इमरजेंसी कंट्रासेप्टिव का बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट है, तो रेगुलर कंट्रासेप्टिव दिया जाता है। ओरल रेगुलर कंट्रासेप्टिव बहुत प्रकार के इंडिया में, हिंदुस्तान में अवेलेबल है, आप ट्राई करके देख सकते हो। किसी गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाए with your report of USG ultrasound, देखने के बाद वो बता देंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम है, उस हिसाब से आपकी ट्रीटमेंट चलेगा। और अगर मेडिसिन से ट्रीटमेंट नहीं हो रहा है, आपकी जो सिस्ट है बहुत कॉम्प्लेक्स प्रकार के सिस्ट है, तो जाके सर्जिकल इंटरवेंशन लगता है, जहाँ पे सर्जिकली उस सिस्ट को रिमूव किया जाता है। तो ये ही है प्रॉब्लम। अब कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो देखो, कॉम्प्लिकेशंस की बात कर रहे हैं तो कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादातर केसेस में तो नहीं होता, मगर कुछ केसेस में हो सकता है कि ये सिस्ट जो है ये फ्लूइड फिल्ड सैक है तो ये रप्चर हो सकता है, बर्स्ट कर सकता है, तब हीमोरेज हो सकता है, मतलब खून का ज़्यादा निकलना, ये सारे प्रॉब्लम्स हो सकता है। अब कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे ज़्यादातर केसेस में जो, अ, फंक्शनल सिस्ट होता है वहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं होता। दो चीज़ हो सकता है, एक तो है ये सिस्ट अगर बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया तो ये रप्चर हो सकता है, बर्स्ट ओपन हो सकता है। जब बर्स्ट होगा तो हीमोरेज भी हो सकता है, खून का निकलना एक्स्ट्रा, तो एक प्रॉब्लम हो सकता है। इरेगुलर पीरियड के चलते अगर आपको ट्रैक रखने में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो यहाँ पे आप डेफिनेटली डॉक्टर दिखाइए। और सेकंड थिंग, सिस्ट अगर कंटिन्यूअसली रहे तो इनफर्टिलिटी कभी कभार कॉज कर सकता है, मतलब इन, आप फर्टाइल जब होना चाहेंगे, आप जब प्रेग्नेंट होने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पे दिक्कतें खड़ा कर सकता है। तो ये दो अलग-अलग प्रॉब्लम्स है और बहुत ही रेयर केसेस में सिस्ट कैंसर के साथ रिलेटेड है या नहीं, इसको लेकर डिबेट है, चलता है, मगर बहुत रेयर केसेस में हो सकता है यहाँ पे है, but most of the time cyst is un ये हार्मफुल नहीं है, बिल्कुल ही हार्मलेस होता है और ख़ास करके जो फंक्शनल सिस्ट है बहुत ही हार्मलेस होता है। तो ये हमें एक कहीं पे हमारे ध्यान में रहता है। और सेकंड थिंग है, कुछ लोग का कहना है, कुछ कुछ आप देखोगे एग्जाम्पल के तौर पे, हालांकि सिस्ट तो नॉन कैंसरस होता है, मगर बहुत रेयर केसेस में, बहुत ही रेयर केसेस में कभी कभार ये कैंसर सिम्टम्स डेवलप कर सकता है, अगर कुछ और, और उसके लिए और भी कुछ चीज़ें चाहिए, मगर नॉर्मली ये हार्मफुल ही होता है, हार्मफुल नहीं होता है, सॉरी, हार्मलेस ही होता है। तो ये सारी चीज़ गया ovarian cyst को लेके। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा रिगार्डिंग ovarian cyst. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.